Hello class eighth, how are you? I hope कि आप घर पे बहुत अच्छे होंगे और प्रॉपर काम भी कर रहे होंगे। ओके, तो in last video lecture we have discussed about formation of coal. Okay, this is a picture of coal mine. Okay, ये कोल माइन की पिक्चर है। Okay, and we discuss about carbonization. Okay, चलिए यहाँ पे हम बात करेंगे कोक। ओके, इतना इससे पहले हम करा चुके हैं आपको। हाँ, ये ऊपर वाली एक लाइन समझ लें कि जब कोयले को हम हीट करते हैं एयर में तो उसमें से जनरली CO2 गैस निकलती है। कौन सी? CO2, carbon dioxide. Okay, तो बाकी कोयले से जो और यूज़फुल प्रोडक्ट्स हैं वो coke, coal, coal gas, coal tar, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कोक। एक्चुअली कोक है क्या? It is tough, porous and black substance. ये पोरस मीन्स इसमें छेद होते हैं, ब्लैक सब्सटेंस है, टफ है और कार्बन की प्योर फॉर्म है। ओके, और इसका यूज स्टील के मैन्युफैक्चर में या बहुत सारे और भी मैनी मेटल्स के एक्सट्रैक्शन में इसका यूज किया जाता है। ओके, तो व्हाट इज कोक, तो आप यहाँ से नोट्स में लिख सकते हो। ओके, चलिए अब हम बात करेंगे कोलतार। कोलतार की बात करें तो देखो यहाँ पर ये दिखाया गया है, एक्चुअली ये ब्लैक थिक लिक्विड होता है, ठीक है, और अनप्लीजेंट इसमें बदबू आती है। And it is a mixture of 200 substances, और इसमें लगभग 200 के आसपास सब्सटेंसेस मिक्स होते हैं। ठीक है, तो products of obtaining from coal tar are used as starting materials for manufacturing various substance use in everyday life and industries. देखिए कोलतार से जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जो 200 सब्सटेंसेस के आसपास जो हैं इसमें से, तो वो ज़्यादातर बहुत सारी चीज़ों को बनाने में काम आते हैं। ठीक है ना, जैसे सिंथेटिक डाइज, डाइज कलर हैं, ड्रग्स है, ठीक है, दवाइयाँ हैं, explosives, perfumes, plastics, paints, photosynthetic material, roofing materials, ये सारी चीज़ें हमें कोलतार से मिलती हैं, ठीक है। इसके अलावा नेप्थलीन बॉल्स, नेप्थलीन बॉल देखे होंगे आपने, वाइट वाइट बॉल्स जो घर में यूज होती हैं, ठीक है, जो कि मॉथ्स कीड़े मकोड़ों को भगाने में काम आती हैं, ठीक है। ये भी सब किससे मिलता है? कोलतार से। तो यहाँ पर ये हो सकता है कि name some products obtain from coal tar, okay, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हो, ओके। चलिए अब हम बात करेंगे, ये एक पैराग्राफ देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। तो these days bitumen, bitumen कहते हैं डावर, जो, अ, रोड पे आपने देखा होगा ब्लैक ब्लैक, वो ये Petroleum प्रोडक्ट है और जो कि रोड्स को मेटलिंग करने में काम आता है। तो यहाँ पे आप, अ, एक नोट्स में क्वेश्चन बनाओगे कि व्हाट इज बिटुमिन, और ये आप आंसर नोट करोगे, ओके। हम बात करेंगे coal gas. Coal gas is obtain during the process of coal to get coke. Actually coke कहाँ से मिलता है? कोल से। तो जब कोल से कोक मिलता है तो उस समय गैस निकलती है, उसे हम कोल गैस कहते हैं, ओके। कोल गैस की यदि हम बात करें तो सबसे पहले लंदन में 1810 में और बाद में न्यूयॉर्क में 1820, मतलब 1810 और 1820, 1810 में लंदन में और 1820 में न्यूयॉर्क में सबसे पहले स्ट्रीट लाइटनिंग, ठीक है, स्ट्रीट लाइट होती है उनको जलाने में इसका यूज़ किया गया था। लेकिन बाद में ये लाइट से ज़्यादा हीट के सोर्स के रूप में यूज़ किया जाने लगा, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है ना। पूछा जा सकता है कि क्या कभी कोल गैस का यूज़, आ, सोर्स ऑफ लाइट में हुआ है, तो आप बता सकते हो, ओके। चलिए अब हम कोल गैस की बात करें तो it is used as a fuel in many industries situated near the coal processing plants. जो कोल प्रोसेसिंग प्लांट्स हैं उनमें फ्यूल के रूप में ये काम में लिया जाता है, ठीक है। चलिए तो ये हुई कोल की बात। अब हम बात करते हैं petroleum, ओके। तो petroleum और कोल दोनों ही फॉसिल फ्यूल्स हैं, ओके। तो पेट्रोल जनरली आपने देखा भी है और इसका यूज़ भी ऑलमोस्ट आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है। ऑटोमोबाइल्स हैं, कार, स्कूटर, बाइक, ठीक है, मोटरसाइकिल्स है, स्कूटर है, कार्स इनमें यूज़ किया जाता है। हैवी मोटर व्हीकल्स हैं, ट्रक है, ट्रैक्टर, इनमें डीजल यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। तो पेट्रोल और डीजल ये कहाँ से मिलते हैं? एक्चुअली ये petroleum से ही मिलते हैं। Petrol and diesel are obtained from a natural resource called petroleum, ठीक है। अब petroleum कैसे वर्ड, ये petroleum बना कैसे है? एक्चुअली पेट्रा का मतलब होता है rock and oleum means oil. It means कि रॉक के अं-, अंदर से मिलने वाला ऑयल, ठीक है। तो ये ऐसा नाम इसका क्यों पड़ा? क्योंकि ये अर्थ के अंदर की जो रॉक्स होती हैं उनके बीच में पाया जाता है, ठीक है। तो अब कैसे बनता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए, तो सबसे पहले आप ये एक डायग्राम देख लें कि ये समुद्र के अंदर दिखाया गया है, नीचे रिजर्वायर रॉक है, फिर वाटर है, फिर ऑयल है, फिर गैस है, और ये, ये दोनों ये क्या है, ये ऑयल वेल हैं, ठीक है ना, ऑयल के कुएँ, ठीक है। चलिए देखिए, तो petroleum was formed from organisms living in the sea. जो समुद्र में जो ऑर्गेनिजम्स रहते थे उनसे ये मिलता है, ठीक है। वो जब मर गए, मर जाते हैं, उनकी बॉडीज बॉटम में, समुद्र के, अ, बॉटम में दबती चली जाती है और उस पर क्ले और सैंड की परतें बन जाती हैं, ठीक है ना, परतें बन जाती हैं। और ये कब होता है? एक दो साल में नहीं होता, ऐसा लाखों सालों में होता है। और एक्चुअली होता क्यों है? क्योंकि वहाँ एयर नहीं होती, टेम्परेचर बहुत, बहुत हाई होता है, हाई प्रेशर होता है, ठीक है। तो हाँ, जब एक क्वेश्चन आएगा ना कि how is petroleum formed, तो आप यहाँ से उसे नोट करोगे, ठीक है। तब क्या होता है, तो जो डेड ऑर्गेनिजम्स हैं वो petroleum और नेचुरल गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है ना, जैसा कि हमने फिगर में देखा था। तो हमने ये भी देखा था उस डायग्राम में कि जो लेयर्स हैं उनके बीच में petroleum ऑयल है एंड गैस है, वो वाटर के ऊपर है। वाटर के ऊपर क्यों? क्योंकि आप जानते हो कि oil and gas are lighter than water, ये हमेशा वाटर से लाइटर होते हैं और उसके साथ मिक्स, मिक्स नहीं होते, ओके। चलिए अब देखेंगे आप, यहाँ पर एक पैराग्राफ दे रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। The world's first oil well, सबसे पहला ऑयल वेल कहाँ लगा था? ये यूएसए में 1859 में एक जगह है, आ, पेंसिल्वेनिया, ठीक है ना। अच्छा, 8 साल बाद 1867 में, और ये माको में एक जगह है आसाम में, ठीक है। तो इंडिया में ये कहाँ पाया जाता है? आसाम में, गुजरात, मुंबई हाई, ठीक है, और river of basin of Godavari and Krishna. तो पूछा जा सकता है कि where is petroleum, uh, found in India, तो आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हो, ओके। चलिए अब हम बात करेंगे रिफाइनिंग ऑफ petroleum, ओके। देखते हैं रिफाइनिंग ऑफ petroleum. तो petroleum is a dark oily liquid और unpleasant odour, dark liquid oily liquid है और इसकी स्मेल, अ, एक्चुअली कैसी है, आ, बहुत अनप्लीजेंट है, मीन्स बदबू आती है, ओके। और ये बहुत सारे कंस्टिट्यूएंट से मिलकर बना होता है, ठीक है, जैसे petroleum गैस है, पेट्रोल है, डीजल है, लुब्रिकेंट ऑयल है, पैराफिक्सन वैक, पैराफिन वैक्स है, मोम है, ठीक है। तो the process of, process of separating the various constituents fractions of petroleum is known as refining. ये क्या कहलाता है? रिफाइनिंग। मीन्स इन सारे प्रोडक्ट्स को उससे निकालना रिफाइनिंग कहलाता है। ये कहाँ होता है? Petroleum रिफाइनरी में। आपने सुना होगा मथुरा रिफाइनरी का नाम, तो वहाँ भी petroleum, वो petroleum रिफाइनरी ही है। और ये आप डायग्राम देख सकते हो, एक रिफाइनरी का डायग्राम आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो various constituents of petroleum and their uses, ये एक टेबल में दे रखा भी हम उसे समझाएँगे। ये आप समझ लें कि many useful substance are obtained from the petroleum and natural gas, these are termed as petrochemicals. तो जो भी सब्सटेंसेस मिलते हैं, ठीक है, Petroleum और नेचुरल गैस से, उनको हम पेट्रोकेमिकल्स बोलते हैं, ठीक है। और इनसे डिटर्जेंट्स, फाइबर्स, नायलॉन, एक्रिलिक, ठीक है, और इनमें इनका ये काम में आते हैं, ठीक है। Polythene and other manmade plastic, hydrogen gas obtain from natural gas, ये नेचुरल गैस से मिलने वाले प्रोडक्ट हैं, ठीक है। तो ये फर्टिलाइजर्स, um, ये used in the production, fertilizers के प्रोडक्शन में यूज होता है, ठीक है। तो ड्यू टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, due to great commercial importance petroleum is also called black gold. तो यहाँ क्वेश्चन बन सकता है why petroleum is called black gold. तो आप ये पूरे ग्राफ, पैराग्राफ से लिख सकती हो कि इतने यूजफुल प्रोडक्ट्स मिलती हैं इसलिए इसको हम ब्लैक गोल्ड कहते हैं। ओके, चलिए अब हम ये देख लेते हैं various components of petroleum and their uses. Okay, जैसे देखो पहला petroleum गैस है, एलपीजी जिसको बोलेंगे लिक्विड फॉर्म में, तो ये होम इंडस्ट्री में फ्यूल के रूप में, ईंधन के रूप में काम आता है, घरों में यूज होता है। पेट्रोल की बात करें तो कार, स्कूटर इनमें काम आता है। केरोसिन की बात करें तो स्टोव, लैंप और एयरक्राफ्ट, जेट, जेट एयरक्राफ्ट के फ्यूल में काम आता है। डीजल की बात करें तो हैवी जो मोटर व्हीकल्स हैं उनमें काम आता है, ट्रक, बस वगैरह। लुब्रिकेंट ऑयल है तो ये लुब्रिकेशन चिकनाई में काम आता है। पैराफिक, पैराफिन वैक्स है, मोम, ये ऑर्नामेंट्स, कैंडल्स, वैसलीन बनाने में काम आता है। बिटुमिन, डावर, ये पेंट्स और रोड की सरफेसिंग करने में काम आता है। ओके, तो इससे इस वाले वीडियो लेक्चर में इतना ही, बाकी का जो भी टॉपिक बचा है वो नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.